एक साइको ने एक लड़की को बेस्मेंट में बंद कर दिया है, वो उसके साथ गेम्स खेल रहा है, क्या लड़की उससे बच पाएगी, जो भी चल रहा है, इसके पीछे और एक प्लैनिंग है, हेलो फ्रेंड्स, आज के हमारे मुवी वाचिंग, ये 2019 की Korean थ्रिलर मुवी है, इस मुवी की situation तो thrilling है ही, पर इसका aim भी amazing है, explanation स्टार्ट करने से पहले, आप सबसे request करना चाहता हो, अगर आप को वीडियो चल लगता है, तो please comment और like जरूर कर दीजेगा, इसे चैनल को support मिलता है, अब बिना किसी देरी के explanation स्टार्ट करते है, मुवी स्टार्ट होती है, औ और एक building का parking lot हम देखते है, इसमें एक लडगी अपनी गाड़ी में बैठती है, पर उसके गाड़ी में और कोई था, यह सब और कोई camera में देख रहा था, पर यह कौन था, यह हमें पता नहीं है, इसके बाद हम देखते है, कि office का day है, हमारे main character का नाम हम Cindy रखेंगे, Cindy अप फिर भी जॉन उससे बहुत सारी बाते करता है, वो कहता है, कि मैं हमेशा से अकेला था, उसे ब्रदर और sister नहीं थे, उसे लगता था कि उसकी कोई sister हो, अगर उसकी sister होती, तो उसे वो नूना बुलाता, वो Cindy को कहता है, कि मैं तुम्हें आज से नूना बुलाओंगा, Cindy को यह सब सुनकर अच्छा लगता है, जब Cindy office में थी, तब उसे मिलने के लिए उसके boss आते है, वो कहता है, कि एक work है, जो जल्दी सी जल्दी तुम्हें खतम करकर मुझे देना पड़ेगा, यह जो time है, यह Christmas का है, Cindy को अपनी बेटी के साथ time spent करना था, पर शायद इस work की वज भी है, वो दोनों अकेले थे, तो बोस Cindy के साथ जबरदस्ती करने की कोशिश करता है, Cindy उसे जड़क कर, जल्दी से वहाँ से चली जाती है, बिल्डिंग में हम एक पुड़ा security officer देख सकते है, पार्किंग के गेट पर Cindy फिर से John से मिलती है, John कहता है, तुम बहुत ही hard working हो, तुमारा इतना इस बिल्डिंग में कोई भी काम नहीं करता, Cindy उसे जादा बात नहीं करती, उसे एक drink देखकर वहाँ से चली जाती है, अगले दिन जब फिर से काम पर आती है, तो लिफ्ट में उसका बॉस उसके साथ है, उसे फिर से उसका work complete करने के लिए बोलता है, Cindy कहती में भी एक कुछ बात कर रहे थे, यह चल क्या रहा है कि हमें आगे पता चलेगा, इसके बाद हम देखते हैं कि बहुत रात हो जाती है, Cindy और बेद इन दोनों को यही काम करना पड़ता है, Cindy को बेद के लिए बुरा लगता है, तो कहती है कि आगे का मैं समाल लूँगी, उपर से electricity का अतार कट गया था, जब उसने गाड़ी unlock किये, तब उसे जरा shock लगा और वो बेहोश हो गये, जब उसे होश आता है, तो जौन के office में है, तो अपने कपड़े देखती है, तो वो भी बदल चुके है, जौन कहता है कि वरी मत करो, मैंने कुछ भी देखा नहीं, तुम्हारे कपड़े गिले हो गए थे, इसलिए मैंने उन्हें बदल दिया, सिंडी डर गई थे, और अपनी गाड़ी के चावी ढून रही थे, जौन भी उसे वो दे देता है, वो फिर गाड़ी स्टार्ट करने के कोशिश करती है, पर गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है जौन उसके पास आता है, और कहता है, कि मुझे पता था, कि यह स्टार्ट नहीं होगी, मैंने एक टोट ट्रक को बुला लिया है, वो जल्द यहां आ जाएगी, तब तक तुम मेरे ऑफिस में बेट कर सकती हो, सिंडी को उसके शूस नहीं मिल रहे थे, तो बेरफोट अपन सिंडी जौन से पुछती है, कि तुम्हारे पास मेरे सैस के कपड़े कैसे थे, जौन कहता है, कि यह मेरी गर्ल्ट्रेंड के है, जो होने वाली है, यह सिंडी को बहुत क्रीपी लगता है, वो फिर उसके साथ सेल्फी लेना चाहता है, सेल्फी लेते वग सिंडी की नेक पर वो हाथ रखता है, इससे सिंडी डिस्टा हो जाती है, उसे अभी के अभी यहाँ से जाना है, जौन उसे रुकने के लिए मनाने की कुशिश करता है, पर वो नहीं मानती है, वो बाहर निकलती है, और डोर दगाती है, तब सब डोर बंध है, बेले में और भी कुछ डोर थे, जिसे जाकर जौन बन करकर आता है, सिंडी फिर से जौन के ऑफिस तक पहुचती है, तो जौन वहाँ नहीं है, वहाँ उसकी डस्बेन पर उसकी नजर जाती है, अरलियर पार्किंग लॉट में सिंडी की कुछ चीज़े गिर गई थी, इसमें उसकी लिपस्टिक भी थी, य सिंडी ने कैमेरे चेक किये, तो उसके खुत के घर में भी जौन ने कैमेरा लगाया हुआ है, उसके घर में क्या-क्या जलता है, ये सब वह देख सकता है, वो अब यहाँ से निकल रही थी, तब हे जान वहाँ जाता है, जौन गहता है, तुमने तो सब कुछ देख लिया, Cindy उसे किड़ी किड़ाती है कि please मुझे यहां से जाने दो पर John मानता नहीं John Cindy को अपनी girlfriend बनाना चाहता है Cindy जाने के लिए struggle करती है पर John उसके हाथ बान देता है वो खेती है कि please मुझे मेरी बेटी के पास जाने दो जान केता है अगर तुम अपनी daughter को इतना miss कर रही हो तो उसे में यहां लेकर आऊंगा यह John की धंकी थी कि उसकी daughter को मार डालेगा अब वो जो भी कहेगा वो सब Cindy को मानना पड़ेगा वो फिर Cindy को गाड़ी में बिठाता है उसे कहता है कि मुझे melodrama डिक movies पसंद है लड़की लड़के को misunderstand करती है और उसके बाद उसके pair में पड़ती है इस तरह की storyline उसे पसंद है यानि John को लगता है कि आप Cindy उसे resist कर रही है पर बाद में उसके pair में पड़ जाएगी अब हम देख सकते हैं यह गाड़ी के सामने Cindy का boss और beth यह दोनों है जान फासली गाड़ी चलाता है और इन दोनों को कुचल देने वाला था और गाड़ी stop कर देता है Cindy उसे रोकने की बहुत कोशिश करती है पर फिर भी ये game वो खिलता रहता है जान उसे कहता है यह दोनों तुम्हें बहुत तंग करते थे अब मैं इन दोनों को मार डालने वाला हूँ सब कह रहा था तभी सिंडी गाड़ी से बाहर निकल कर वहासे भागने लगती है पारकिंग लॉट में सिंडी और बैथ फिर से मिलती है बैथ बहुती डर चुकी है उसे रखता है कि वह मर जाएगी सिंडी उसे कॉंफिडंस देती है कहती है हम कभी भी नहीं मरने वाले सिंड जोन फिर अपने ओफेस में आता है उसके कपड़े खुन से भरे हुए थे चेंज करकर सब कैमेरेज देखता है सिंडी सब कैमेरेस से छूपकर लिफ्ट में पहुचाती है वो उपर जा रही थी तब लिफट बंद होती है फिर वो नौटीस करती है कि लिफट में भी एक कैमे वह से पता चल गया, वह उसे पकड़ कर ओफिस में लाता है, सिंडी से कहता है, अगर तुम बाहर नहीं आई, तो बैत को में मार डालूँगा, सिंडी के पास फिर कोई आप्शन नहीं था, वह ओफिस में आ जाती है, और आप बैत नहीं है, जॉन कहता है, मैंने उसे छोड़ के लिए कहती है, जॉन इवन देख रहा था, जबी सिंडी अपनी पर्स में से एक स्प्रे निकालकर उसके आख में डाल देती है, और फिस में एक फिज बाल भी था, जो उठा कर उसके सर में डालती है, जल्दी से वहाँ से भाग कर गेट तक पहुछती है, वह पुलिस को क आखिंग है तो उसे रेंच नहीं आती है, वह हाथ आगे करकर कॉल लगा भी देती है, पर वह क्या कह रही थी, यह पुलिस सुन ही नहीं पाते है, उसके हाथ से मोबाइल भी फिसल जाता है, वह अपना मोबाइल उठाने की फिर से कोशिश कर रही थी, तभी उसे कुछ रहा था, उसे वह आवाज लगाती है, यह फोन उठा लेता है, इसके पैरलल में हम देखते हैं, जॉन को अब होश आ चुका है, सिंडी ने जो भी किया, यह देखकर अब वो हर्ट है, वो खहता है, कि मैं मेलो ड्रामेटिक मूवी बनाना चाहता था, पर अब यह मूवी हो उसे समझा रही थी, कि पुलीस को कॉल करो, अचानक से जॉन जब सिंडी की पीछे आता है, तो हमें पता चलता है, कि आदमी ट्रंक था ही नहीं, सिंडी का फोन लेकर वहाँ से वो चला जाता है, इस सिंडी से हम कंक्लूड कर सकते हैं, कि इस गेम में सिर्फ जॉन ही इंक् इसलिए जॉन पूरी पार्किंग में म्यूजिक चलाता है, यह पुलीस सब चेक करते हैं, सिंडी डिक्की से आवाज कर रही थी, पर म्यूजिक में उन्हें कुछ भी सुनाय नहीं दिया, पुलीस यहां से चली जाने से पहले, सिंडी बहुत ट्राय करती है, कि वो इस डिक इन दोरों में अफबॉर्ण होने लगते है, मृसे घयुते होते हैं उन्हेरे जान पूर्ण हो educating में जैक हुँ हांते है कहता है कि हमने यह सब नाटक किया था, जो गेम जॉन सिंडी के साथ खेल रहा है, इसमें सिंडी का बॉस भी शामिल है, सिंडी पूछती है क्या यह सब जोक है, तो बॉस कहता है तुम्हारे लिए नहीं, हम तुम्हारे साथ ही यह सब कर रहे हैं, यह सुनकर सिंडी चल्दी स वहां से भाग जाती है बॉस को सिंडी के गाड़ी के पास आवाज आती है वहां जाकर वो चेक करता है तो सिंडी उसके पीछे खड़ी है आग बुजाने के लिए बिल्लिंग में वाटर पैक थे जो सिंडी के पास है पानी के फोर्स से वो बॉस को इंजूर कर देती है जैसे बोस अब बहुत ही गुषसा है जो भी वह गेम झाल रहा है इसे और जो पॉझा स पर पर जोटाए थैं उसे खुन वेह रहा था इस खुन को ट्रेस करते करते जॉन यह लगता जोगता है एक किस के पीछे ही खड़ी है वो उसे चाप को मारने की कोशिश कर दिया और फेल हो जाती है यहां लॉकर के पास हम बेट की डेट बोड़ी भी देख सकते हैं जॉन ने सिंडी से कहा था कि मैंने बेट को छोड़ दिया है पर एक्चुल में उसने उसे मार डाला था अब यह सिंडी को जिशसके मारने लगता है वो मर रही थी पर उसके हाथ में उसका शुट रूब यह जुट यहुँज हो गया बहार निकलने के लिए उसने गाड़ी स्टाट कि वो निकल नहीं वाली थी तर जौन ने अपनी गाड़ी उसकी गाड़ी से तक्रा दी ये दोनों फिर एक दुसरे की आमने सामने आ गए है जैसे हमने बहुत सारी बॉलिवोड मुवीज में देखा है कि एक की डारेक्षन में दोनों गाड़ी चलाते है इसी तरीके से ये भी चलाते है लास्ट मुमेंट में गाड़ी का डारेक्षन चेंज करकर इन दोनों का accident हो जाता है इस accident में John को कुछ ज़्यादा चोट नहीं आई पर Cindy अपनी गाड़ी में उठ नहीं रही Cindy के पास हो आता है और उसे good bye कहता है अब वो उसे चाकू से मार ही डालने वाला था पर cigarette burner से उसने John को चोट लगा दी वो भाग रहती पर फिर भी जॉन ने उसे जाने नहीं दिया Cindy ने एक चाकू जॉन की पेट में डाला उसने कहा कि अब तुम किसी को भी हट नहीं कर सकते जॉन कहता है कि अभी भी में बच सकता हो और भी लोग को हट कर सकता हो अब वो अपना इचाकू लेकर खुद को माय डालता है Cindy फिर पार्किंग लॉट से बाहर निकल गए अब इस मूवी का twist आता है यह जो सब चल रहा था यह सब रेकॉर्ड हो रहा था जिस डंग आदमी को हमने मूवी में देखा था यही इनका boss है यह मूवी अब रेकॉर्ड हो चुकी है पार्किंग लॉट में सब डेड बोडिस पड़ी हुई है अब यह सब साफ किया जाएगा किसी को कुछ भी पता नहीं चलेगा जब हम मूवी में देखते हैं तो जॉन कहता है कि मुझे मेलोड्रामेटिक मूवी बनानी थी कुछ हॉरर नहीं इसका मतलब अब हमें पता चला है जॉन एक्च्वल में सिंडी से पैयर करता था वो उसके साथ गेम्स तो खेल रहा था पर उसे मारना नहीं चाहता था लास्ट में जब उसे पता चला कि सिंडी माने की नहीं तो अपने आपको ही उसने मार डाला जोबे लोग इस गेम के पीछे थे ये सब एविडेंस मिटा देते हैं इनमें डिस्केशन होती है कि सिंडी का क्या किया जाए इनका बॉस कहता है कि इस सिचोईशन को वो समाल सकता है सिंडी अफ्री है पर इस इंसिडेंट के बारे में वो किसी से भी बात नहीं करती है हमें एक इलिगल वेबसाइट दिखाई जाती है जहाँ पर ये मूवी सेल होती है ये जो इंसिडेंट हुआ था ये यही खतम नहीं होगा इसके बीचे बहुत सारे लोग है और ये बहुत बड़ा प्लान है इसी तरीके से मूवी एनका बारे में होती है